नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना। आज हम लोग सीखेंगे Derivation of Coulomb's Law। आज हम लोग इनको डीपली सीखेंगे आखिर Coulomb's Law कहता क्या है और इनको कैसे प्रूव किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं नीतीश कुमार और आपको अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को ओपन कर लें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो जी हाँ दोस्तों, अब बिना देरी किए Coulomb's Law का डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे आखिर कूलम्ब्स ने अपना लॉ क्यों दिया और इनसे क्या बेनिफिट है। आज हम लोग इनका डीपली अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, इनका स्टेटमेंट है, according to this law the force of attraction और repulsion between two point charges, between two point charges is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them. तो दोस्तों क्या कहा रहा है कि the force of attraction और रिपल्सन, अट्रैक्शन का फोर्स हो या फिर रिपल्सन का फोर्स हो, किसके किसके बीच, दो पॉइंट चार्ज के बीच, दो स्थिर आवेश के बीच जो होगा is directly proportional to the product of the charges. उन दोनों के चार्ज का जो प्रोडक्ट होगा उनका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। क्या होगा, तो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा प्रोडक्ट के गुना का, and inversely proportional to the square of the distance between them, और उनके डिस्टेंस का जो स्क्वायर होगा फोर्स होगा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। जैसे बच्चों दो पॉइंट चार्ज लेते हैं, एक पॉइंट चार्ज यहाँ, एक पॉइंट यहाँ, ये है क्यू वन, ये है क्यू टू, और इनके बीच की दूरी है R. Let considered, let two point Q one and Q two be two point charges and R be the distance between them. Now दोस्तों, according to this statement the force of attraction और repulsion between two point charges is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance. तो बच्चों F is directly proportional Q1 and Q2, where Q1 and Q2 are constant. को equation 1 and F is inversely proportional to 1 upon r square, where r is constant. Equation 2. On combining equation 1 and 2 we get, तो क्या होगा दोस्तों, F proportional Q1 Q2 upon R square. तो दोस्तों प्रोपोर्शनल को हटा के इक्वल टू लाना है, तो इसके लिए K जो है कांस्टेंट आएगा, K Q one K into Q one Q two upon R square.
Where K is electrostatics constant. दोस्तों यहाँ पर के क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट है। तो दोस्तों एफ इक्वल टू के के जगह वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आएगा into Q one Q two upon R square. यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे दोस्तों के इक्वल टू क्या आया, वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट. इसका वैल्यू होता है दोस्तों nine into ten to the power nine. कितना होता है दोस्तों, nine into ten to the power nine. तो दोस्तों ये कूलम्ब लॉ का इक्वेशन आ गया, एफ इक्वल टू वन बटे four pi epsilon naught into Q one into Q two upon R square. यही न्यूमेरिकल में प्रयोग होगा, यही फार्मूला न्यूमेरिकल में हमारा प्रयोग होगा। तो दोस्तों यहाँ अकेले बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू क्या होता है, E P S I L O N, इनका वैल्यू होता है दोस्तों eight point eight five four into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square. Eight point eight five four into ten to the power minus twelve coulomb square per newton newton metre square. तो दोस्तों इन्हें एप्सिलॉन नॉट को जाना जाता है is well known as absolute permittivity free space air और वैक्यूम। एप्सिलॉन नॉट जो है एब्सोल्यूट परमिटिविटी फ्री स्पेस में है, एयर में हो या फिर वैक्यूम में हो। अगर यदि एप्सिलॉन नॉट अगर दूसरा कोई मीडियम में रहा तो बच्चों, अगर यदि दोस्तों चार्ज को अगर यदि कोई दूसरा मीडियम में रख दिया जाए तो पहला इक्वेशन होगा दोस्तों एफ इक्वल टू जो हम लोग Coulomb's Law का पढ़े थे, K into Q one Q two बटे R square, equation number one. F equal to one बटे four pi epsilon naught into Q one Q two upon R square, ये इक्वेशन वन में आ गया। और इक्वेशन टू अगर यदि मीडियम में रखा जाए तो एफ एम इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के जगह ई एम हो जाएगा into Q one Q two upon R square, ये इक्वेशन टू।
तो दोस्तों on dividing equation one by two we get, तो equation one F upon F M equal to one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon R square whole divide by one upon four pi E M into Q one Q two upon R square. तो देखो दोस्तों यहाँ पर कुछ काटता हुआ नजर आ रहा है, तो फोर पाई फोर पाई ख़त्म, यहाँ पूरे ख़त्म, Q one Q two upon R square. तो दोस्तों यहाँ बचा क्या, ई एम एप्सिलॉन not बटे ई एम। तो इनको दोस्तों जाना जाता है epsilon naught upon E M equal to E R, इसे कहा जाता है, where E R is relative permittivity और डाइइलेक्ट्रिक करेंट नहीं constant, where R is relative permittivity और डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो दोस्तों एक बार फिर Coulomb's Law के स्टेटमेंट को रिवीजन कर लेते हैं। तो क्या कह रहा है, according to this law the force of attraction और repulsion between two point charges, दो स्थिर आवेश के बीच is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them. दो स्थिर आवेश के बीच जो Q1 Q2 charge जो रखा गया है उनके गुना उनके मल्टीप्लाई का जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा वो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होगा फोर्स के, तो उनके डिस्टेंस जो उनके बीच का जो डिस्टेंस है आर उनके स्क्वायर मतलब R square, F is inversely proportional to R square and F is directly proportional to Q one and Q two. तो दोस्तों ये है two point charges Q one and Q two which are separated by R distance. यहाँ Q one Q two constant है इक्वेशन वन, यहाँ पे आर कांस्टेंट है इक्वेशन टू, दोनों को कंबाइन किए तो F is proportional to Q one Q two upon R square. तो प्रोपोर्शनल को हटाने के लिए इक्वल टू के आया, तो Q one and Q two where K is electrostatics constant, where K is electrostatics constant. तो एफ इक्वल टू के का मान आ गया वन बटे four pi epsilon naught Q one into Q two बटे आर स्क्वायर। ये ही न्यूमेरिकल में प्रयोग होता है और वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू होता है nine into ten to nine. तो दोस्तों यहाँ पर ख़त्म होती है। Thanks दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर।